हाय फ्रेंड्स, वेलकम है आपका अपने चैनल पर। आई होप आप सभी खुश होंगे, मंगलमय होंगे। आइए हम जानते हैं क्या विशेष होता है 19 नवंबर के दिन। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी का जन्मदिन है। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी एक ऐसी महिला है जो न केवल भारतीय राजनीति पर छाई रही, बल्कि विश्व राजनीति क्षितिज पर भी वह विलक्षण प्रभाव छोड़ गई। यही वजह है उन्हें लोहा महिला के नाम से भी संबोधित किया जाता है। श्रीमती इंदिरा गांधी जी का जन्म नेहरू खानदान में हुआ था। वह भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की एकलौती पुत्री थी। आज इंदिरा गांधी जी को सिर्फ इसी कारण नहीं जाना जाता कि वह पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की बेटी थी, बल्कि इंदिरा गांधी जी अपनी प्रतिमा और राजनीतिक दृश्यों के लिए विश्व राजनीति के इतिहास में हमेशा जानी जाती रहेंगी। इंदिरा गांधी जी का जन्म 19 नवंबर 1917 को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में एक संपन्न परिवार में हुआ था। उनका पूरा नाम इंदिरा प्रियदर्शिनी। उन्हें एक घरेलू नाम भी मिला था जो इंदिरा का संक्षेप रूप इंदु था। उनके पिता का नाम जवाहरलाल नेहरू और दादा का नाम मोतीलाल नेहरू था। दादा एवं पिता दोनों वकालत के पेशे से संबंधित थे और देश की स्वाधीनता में उनका महत्वपूर्ण योगदान था। माता का नाम कमला नेहरू था। इंदिरा गांधी जी का जन्म ऐसे परिवार में हुआ था जो आर्थिक एवं बौद्धिक दोनों दृष्टि से काफ़ी संपन्न था। उनका इंदिरा नाम उनके दादा पंडित मोतीलाल नेहरू ने रखा था, जिसका मतलब होता है क्रांति, लक्ष्मी और शोभा। इस नाम के पीछे की वजह यह थी कि उनके दादा को लगता था कि पोती के रूप में उन्हें माँ लक्ष्मी और दुर्गा की प्राप्ति हुई। इंदिरा के अत्यंत प्रिय दिखने के कारण पंडित नेहरू उन्हें प्रियदर्शनी के नाम से संबोधित किया करते थे। चूँकि जवाहरलाल नेहरू और कमला नेहरू स्वयं बेहद सुंदर तथा आकर्षित व्यक्तित्व के मालिक थे। इस कारण सुंदरता उन्हें अपने माता पिता से प्राप्त हुई थी। इंदिरा को उनका गांधी उपनाम फिरोज गांधी से विवाह के बाद मिला था। इंदिरा गांधी को बचपन में भी एक स्थिर परिवार जीवन का अनुभव नहीं मिल पाया था। इसकी वजह यह थी कि 1936 में 18 साल की उम्र में ही उनकी माँ कमला नेहरू को तपेदिक के कारण एक लंबे संघर्ष के बाद निधन हो गया था और पिता हमेशा स्वतंत्र आंदोलन में व्यस्त रहे। पंडित जवाहरलाल नेहरू शिक्षा का महत्व काफ़ी अच्छी तरह समझते थे। यही कारण है कि उन्होंने पुत्री इंदिरा की प्राथमिक शिक्षा का प्रबंध घर पर ही करवा दिया था। बाद में एक स्कूल में उनका दाखिला करवाया गया। 1934-35 में अपनी स्कूल शिक्षा पूरी करने के बाद इंदिरा ने शांति निकेतन रविंद्रनाथ टैगोर के बनाए गए विश्व भारती विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। इसके बाद उन्नीस में उन्होंने ऑक्सफोर्ड में दाखिला लिया। 1942 में इंदिरा गांधी का प्रेम विवाह फिरोज गांधी से हुआ। इंदिरा गांधी की मुलाकात ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में ही पढ़ाई के दौरान हुई थी, जो उस समय लंदन में अध्ययन कर रहे थे। फिर उन्होंने मित्रता के बाद विवाह करने का फैसला लिया। शादी के बाद 1944 में उन्होंने संजय गांधी को जन्म दिया। इसी दौरान 8 सितंबर 1960 को जब इंदिरा गांधी अपने पिता के साथ एक विदेश दौरे पर गई थी, तब फिरोज गांधी की मृत्यु हो गई। 11 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को भारत के दूसरे प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जी की असामुदायिक मृत्यु के बाद 24 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को श्रीमती इंदिरा गांधी भारत की तीसरी और प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी। 16 वर्ष तक देश की प्रधानमंत्री रही। इंदिरा गांधी जी के शासनकाल में कई उतार चढ़ाव आए, लेकिन 1975 में आपातकालीन, उन्नीस में सिख दंगल जैसे कई मुद्दों पर इंदिरा गांधी को भारी विरोध प्रदर्शन और तीखे आलोचनाओं की आलोचनाएँ भी झेलनी पड़ी। बावजूद उसकी रूस क्रांति के साल में पैदा हुई इंदिरा गांधी ने 1971 में युद्ध में विश्व शक्तियों के सामने न झुकने की नीतिकाल और समयानुकूल निर्णय क्षमता से पाकिस्तान को परस्पर किया और बांग्लादेश को मुक्ति दिलाकर स्वतंत्र भारत को एक नया गौरवपूर्ण क्षण दिलवाया। लेकिन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को उन्हें, उन्हीं के अपने अंगरक्षक के गो, अंगरक्षक के ही गोली का शिकार होना पड़ा और यही, और वह देश की एकता और अखंडता के लिए कुर्बान हो गई। Thank you for watching me. आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you for watching me.